शाहरुख खान के बेटे आर्यन को गिरफ्तार करने वाले एन सी बी के रीजनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े पर पच्चीस करोड़ रुपए रिश्वत मांगने के आरोपों की जांच की जाएगी। एन सी बी खुद भी जांच करेगी। दूसरी ओर महाराष्ट्र सरकार भी जांच करा सकती है। वानखेड़े ने सोमवार को मुंबई की एक अदालत में हलफनामा देकर कि मुझे झूठे आरोपों के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता है, क्योंकि मैं जिस केस में जांच कर रहा हूं उनमें कुछ लोगों के निजी हित आड़े आ रहे हैं। वो नहीं चाहते कि ईमानदारी से जांच हो, इसलिए वो मेरी दिवंगत मां तक को निशाना बना रहे हैं। लेकिन कोर्ट ने वानखेड़े की अर्जी को खारिज करते हुए कहा, हम कुछ नहीं कर सकते। मामले के गवाह किरण गोसावी के सुरक्षा गार्ड प्रभाकर सैल ने वानखेड़े पर रिश्वत मांगने के आरोप लगाए हैं। उनके मुताबिक उसने आर्यन को छोड़ने के एवज में पच्चीस करोड़ रुपए की रिश्वत मांगे जाने की बात सुनी थी। हालांकि आखिर में डील अठारह करोड़ में तय हो गई। इसमें से आठ करोड़ रुपए वानखेड़े को दिए जाने थे। दूसरी ओर वानखेड़े दिल्ली पहुंचे, वे एन सी बी चीफ से मिलेंगे। महाराष्ट्र के मंत्री नवाब मलिक ने वानखेड़े का जन्म प्रमाण पत्र दिखाया है। इसमें उनका नाम समीर दाऊद वानखेड़े लिखा है। इसके साथ ही मलिक ने लिखा, जालसाजी यहां से शुरू हुई थी। नवाब की पार्टी एन सी पी ने यह भी कहा कि वानखेड़े ने पहले एक मुस्लिम डॉक्टर से निकाह किया, फिर उनसे तलाक लेकर मराठी अभिनेत्री क्रांति रेडकर से शादी की थी। वानखेड़े ने कहा, मेरे पिता ज्ञानदेव काचरूजी वानखेड़े राज्य आबकारी विभाग में वरिष्ठ निरीक्षक थे। वे हिंदू हैं और मेरी मां जाहिदा मुस्लिम थी। मैं सच्चे धर्म निरपेक्ष परिवार से ताल्लुक रखता हूं। मैंने दो हज़ार छह में विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन के तहत डॉक्टर शबाना कुरैशी से शादी की थी। हम दोनों ने दो हज़ार सोलह में तलाक लिया। दो हज़ार सत्रह में मैंने क्रांति रेडकर से शादी कर ली थी।